आजादी के अमृत महोत्सव अंतर्गत हर घर तिरंगा अभियान को लेकर हनुमना एसडीएम एके सिंह का बयान आया सामने। वहीं हनुमना एसडीएम एके सिंह ने वृक्षारोपण पर भी अपना मत जनता के सामने रखा है। खबर मध्य प्रदेश के रीवा ज़िले के हनुमना से है, जहाँ हनुमना के एसडीएम एके सिंह के द्वारा वृक्षारोपण तथा हर घर तिरंगा अभियान को लेकर जनता जनार्दन से की है अपील।
हम बैठे हैं हनुमना एसडीएम माननीय ए के सिंह के साथ। समूचे राष्ट्र में घर घर तिरंगा अभियान चल रहा है। माननीय प्रधानमंत्री से लेकर विभिन्न प्रदेशों के मुख्यमंत्री इस कार्य योजना के तहत घर घर तिरंगा अभियान में जुटे हैं। आज़ादी के पचहत्तरवें वर्ष में अमृत महोत्सव के तौर पर समूचा राष्ट्र इसे अपना कर्तव्य समझ करके और मना रहा है। आइए मैं हनुमना अनुभाग में कौन कौन सी कार्य योजना आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत घर घर तिरंगा के तहत किए गए हैं, मैं माननीय एसडीएम साहब से जानना चाहूँगा। आदरणीय एसडीएम साहब जी, आज़ादी के पचहत्तरवें वर्षगांठ पे जो अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है, घर घर तिरंगा अभियान के तहत क्या कार्य योजना तैयार की गई है?
हम लोग पहले तो हमारे जो शहरी और ग्रामीण क्षेत्र में जितने हाउस होल्ड हैं, उनके हिसाब से हम लोग झंडे की व्यवस्था कर लिए हैं। नगरीय क्षेत्र में हमारा लगभग उनतीस सौ परिवार है। उनतीस सौ के अगेंस्ट में हम लोग तीन हज़ार झंडे संस्कृति विभाग से मंगवाए थे और उसका वितरण का कार्य चल रहा है। काफ़ी हद तक वो वितरित भी हो चुके हैं और अवेयरनेस के लिए विद्यालय के तरफ से भी जन जागरूकता के लिए रैली निकाली गई है। कल हम लोग पुनः एक बड़ी रैली निकालने का प्लान किए हुए हैं और ग्रामीण क्षेत्रों में भी हमारे दो हज़ार ग्यारह के सेंसस के मुताबिक लगभग पचपन हज़ार के आसपास हाउस होल्ड हैं और उनके लिए भी झंडे की व्यवस्था की गई है, जो हम सचिव ग्राम पंचायत के माध्यम से वो वितरण के लिए भेज चुके हैं और वो सभी सभी लोगों को वितरित किया जा रहा है वो।
ये जो ध्वज है यह मुफ्त वितरित किया जाएगा या इसका कुछ शुल्क निर्धारित किया गया है शासन की ओर से, क्या व्यवस्था है?
इसमें कुछ कुछ कैटेगरी है जिनमें उनको फ्री में भी झंडा देने का प्रावधान है। जैसे हमारे बीपीएल के जो हितग्राही हैं, जैसे प्रधानमंत्री आवास के हितग्राही हैं, जो पेंशन योजना के लाभार्थी हैं, उन लोगों को फ्री में उपलब्ध कराने के निर्देश हैं और जो सक्षम लोग हैं उनसे हमको सशुल्क उनको झंडा उपलब्ध कराना है।
क्या राशि निर्धारित की गई इस शुल्क में?
पच्चीस रुपये प्रति झंडा के हिसाब से राशि निर्धारित की गई।
आदरणीय एसडीएम साहब, मान लीजिए जिनका बीपीएल में नाम नहीं है और निहायत गरीब हैं, ऐसी भी कुछ व्यवस्था की गई है कि उन्हें भी निःशुल्क ध्वज वितरित किया जाए या उपलब्ध कराया जाए।
ऐसे ऐसे भी व्यक्ति हो सकते हैं तो उनको हम लोग फिर स्थानीय सहयोग से उनको उपलब्ध कराएँगे।
झंडा खादी का बनाया गया है या किसी भी कपड़े का कोई अनिवार्यता है, ऐसा कुछ शेड्यूल है क्या?
ये इस प्रकार की कोई अनिवार्यता नहीं है। झंडा जो निर्धारित मापदंड का है वो मापदंड के मुताबिक होना चाहिए और जो हमारे शासन के संस्कृति विभाग संस्कृति विभाग के के द्वारा जो जिस तरह से निर्धारित किया गया उस हिसाब से उसको तैयार किया गया। और कुछ झंडे जो है सो ये N R L M N R L M के माध्यम से स्व सहायता समूह के द्वारा भी उपलब्ध कराए गए हैं। कुछ निजी प्रोवाइडर हैं, उन्होंने भी वो भी उपलब्ध करा रहे हैं, तो झंडे की भी समस्या नहीं है।
मान लीजिए जो जहाँ ध्वज नहीं लगाए जाते या जिन ग्राम पंचायतों के द्वारा या शासकीय सेवकों के द्वारा, लोक सेवकों के द्वारा इस अभियान में इंटरेस्ट नहीं लिया जाता, उनके विरुद्ध भी कोई कार्रवाई का क्या प्रोसेस है?
देखिए, ये अपने राष्ट्र के प्रति अपने भावना प्रदर्शित करने का विषय है। शासन के द्वारा जो भी नियम निर्देश निर्धारित किए गए हैं उसके मुताबिक फिर कार्रवाई होगी।
अमृत महोत्सव में वृक्षारोपण के भी लक्ष्य आए हैं। हनुमना अनुभाग में क्या लक्ष्य आया है, उस लक्ष्य के प्रति अभी तक क्या कार्रवाई की गई है?
हनुमना में जो हम लोग अभी अपने स्तर से जो कार्रवाई कर रहे हैं उसमें प्रत्येक ग्राम पंचायत को 200 पौधा लगाने के लिए हम लोगों ने उनको दिया है। वो गड्ढे वड्ढे करवा करके पेड़ अपना प्राप्त कर रहे हैं और पेड़ लगा भी रहे हैं। कुछ फोटोग्राफ्स उनके आ भी रहा है और नगर पंचायत में प्रत्येक वार्ड में कम से कम पचहत्तर पौधे लगाने का लक्ष्य निर्धारित किया है और हम कोशिश करेंगे और उम्मीद करते हैं कि सभी पौधे ये लग जाएँगे। आज भी हमने हमने अपने तहसील तहसील परिसर में भी हम अभी 25 पौधे यहाँ लगवाए हैं।
ये पौध
एक वायर फेंसिंग करा करके उसको लगाए हैं ताकि जानवर के द्वारा उसको नुकसान न किया जाए।
ये जो पौधे लगाए जा रहे हैं कि फलदार वृक्ष के हैं, कोई निर्धारित है या किसी भी प्रकार के पौधे लगाए जा सकते हैं?
किसी भी प्रकार के पौधे लगाए जा सकते हैं। पौधे तो पौधे हैं, पौधा लगाना है, फलदार हो, तो भी ठीक है, फलदार नहीं है तो भी ठीक है। मुख्य उद्देश्य जो है इससे हरियाली आच्छादित करना है, पेड़ लगाना है, सॉइल इरोजन को रोकना है, जल संवर्धन करना है, वाटर रेन वाटर को अट्रैक्ट करना है, जो उसके पर्पस है वो पर्पस सॉल्व होना चाहिए।
नहीं, कुछ पौधे ऐसे होते हैं जैसे पीपल का है, ये तुलसी का है या और भी बरगद का है, ऐसे पौधे कुछ हैं जो अहर्निश ऑक्सीजन देते हैं, उस बारे में भी क्या ऐसा शासन का निर्देश है?
और इस प्रकार का कोई निर्देश नहीं है। इसमें हमको बड़े पैमाने पर, बड़े पैमाने पर पौधा वृक्षारोपण करना है और जो भी पौधा उपलब्ध हो पा रहा है उसी पौधे को लगाना है।
आदरणीय एसडीएम साहब, देखा गया है कि लोग पौधे तो लगा देते हैं लेकिन उनकी सुरक्षा का कोई इंतजाम नहीं होता, या सुरक्षा का इंतजाम है तो उसके बाद ना उनको कोई जल देने वाला होता है, ना कोई किसी प्रकार की व्यवस्था की जाती है। लिहाजा वो वृक्ष लगाए जाते हैं, खर्च भी होता है और मेहनत भी लगती है, उसके बाद परिणाम शून्य निकलता है। जैसा कि अभी एक उदाहरण मेरे सामने आज ही मैं गया था, हनुमना थाना परिसर कॉलोनी में, वहाँ कौन सा उद्यान लगाया गया है करके बोर्ड भी बाकायदा लगा है। माननीय विधायक जी के द्वारा उसका बाकायदे वृक्षारोपण किया गया, उनके साथ के सहयोगियों द्वारा किया गया, लेकिन आज मैंने देखा एक भी पौधे उस उद्यान में लगाए गए, न तो पौधे हैं न तो जाल बचे हैं। क्या या स्थितियों के लिए, इस स्थिति से बचने के लिए इस बार कोई व्यवस्था है?
देखिए, कुल मिलाकर के अगर आप कहें तो ये देश सबका है और हम सबको इसको रहने लायक बना के रखना है, ये हम सबकी ज़िम्मेदारी है। केवल सरकारी प्रयास से अगर हम ये उम्मीद करें कि हर जगह पेड़ लग जाएँ और सभी पेड़ सुरक्षित रहें, क्योंकि हम पेड़ लगाएँगे फिर तो कोई हम पेड़ लगाएँगे कोई पेड़ का पेड़ को काट देगा, तो इस तरह से तो पेड़ लग नहीं सकता है। पेड़ लगाने के लिए मैं तो आप लोगों को भी आह्वान करूँगा कि आप सभी जन जागृति पैदा करने में हम लोगों के साथ कंधे से कंधा मिला करके काम करें, जिससे कि ये पेड़ लगाने का जो शासन का अभियान है, इस अभियान को हम लोग सफल बना सकें। अब रह गई बात कि पेड़ों की सुरक्षा, जैसे आपने देखा अभी हमने अपने पास जो साधन अभी उपलब्ध था उसके मुताबिक पहले तहसील के पास में ये पीछे के साइड में हम ऐसा महसूस कर रहे थे कि यहाँ पेड़ लगा देंगे तो इससे जो है सो इस बिल्डिंग पे जो गर्मी के दिनों में परेशानी होती है तो उससे थोड़ी हम लोगों को निजात मिलेगी। तो उस हिसाब से हमने जैसे यहाँ पेड़ लगाए हैं और हम इसकी देखभाल कोशिश करेंगे हम कि हम इसकी देखभाल करते ताकि ये पेड़ हमारा बचा रहे। अब इसमें जहाँ कहीं पर भी ग्राम पंचायतों में भी जहाँ पेड़ लगाए जा रहे हैं तो पेड़ लगाने के पीछे उद्देश्य उद्देश्य बहुत क्लियर है। तो उन उद्देश्य को सबको समझना पड़ेगा, क्योंकि यह धरती या हवा, यहाँ का पानी, इसकी आवश्यकता सबको है। तो हम सबके समन्वित प्रयास से ही इस अभियान को हम लोग सफल बना सकते हैं। तो मैं तो जब भी हमारी मुलाकात किसी जनप्रतिनिधि के साथ होती है या आप लोग जैसे पत्रकार साथियों के साथ होती है या जो कोई भी मिलता है, तो मैं सभी को के साथ यही निवेदन करता हूँ कि हम लोग मिल करके इन पेड़ों को बड़ा करें। देखिए, ये पेड़ बड़े बेशकीमती है, इस हमको जीवन शक्ति प्रदान करती है, हमको इसको नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। तो पेड़ लगाएँगे तो बहुत फ़ायदेमंद रहेगा पूरे समाज के लिए, पूरे देश के लिए।
धन्यवाद। ये आपने देखा किस प्रकार से सिंसियर हैं अपने पर्यावरण के प्रति हमारे एसडीएम साहब, किस प्रकार की उनकी कार्य योजना है। आप सबसे भी मैं PRATHAM NYAY NEWS के माध्यम से आग्रह करना चाहता हूँ कि आप भी वृक्ष लगाएँ, क्योंकि कहा गया, शास्त्रों ने कहा है, वृक्ष धरा के भूषण दूर करे प्रदूषण, वृक्षारोपण कार्य महान, एक वृक्ष दस पुत्र समान। इस प्रकार मत्स्य पुराण में भी ऐसा शब्द आया है। इसलिए आप सबसे भी मैं PRATHAM NYAY NEWS के माध्यम से निवेदन करता हूँ कि आप सब भी अपने आसपास वृक्षों का रोपण करें और घर-घर तिरंगा लगाएँ और आज़ादी के पचहत्तरवें अमृत महोत्सव जिसे कहा जाए उसको भरपूर आनंद उसका उठाएँ और इस राष्ट्र को पुनः विश्वगुरु के पद पर प्रतिष्ठित करने में हम आप सब अपने कर्तव्यों का निर्वहन करें। PRATHAM NYAY NEWS के लिए संपत दास गुप्त, रीवा।